फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को दो नंबर्स के बीच में रैशनल नंबर निकालना सिखाएंगे। अभी बहुत आसानी से ये ट्रिक है, इस ट्रिक को आप अच्छा से समझिए, क्योंकि कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इसका यूज होता है। railway, Banking, ssc या आपका सेवन और एट क्लास में भी ये क्वेश्चन मिलता है कि find rational number between two numbers. अब जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, आप ध्यान दीजिए, कह रहा है कि find four rational number between three and six. Three and six है, five and six, seven and eight हो सकता है। इसमें ध्यान दीजिए कि थ्री एंड सिक्स है मतलब है कि थ्री बाई वन और सिक्स बाई वन है, मतलब three by one six by one है, या थ्री सिक्स है, या ऐसा भी कह सकता है कि three by two and six by two, three by four and six by four, मतलब नीचे सेम रहेगा या नीचे सेम नहीं रहेगा, डिनोमिनेटर सेम हो या डिनोमिनेटर सेम नहीं हो। यहाँ कुछ नहीं तो क्या है, वन वन, तो वन वन सेम है ना। तो जब डिनोमिनेटर सेम हो तो इसको बनाने का जो तरीका होता है उसको मैं बता रहा हूँ, ध्यान दीजिए। फाइंड फोर रैशनल नंबर्स, चार रैशनल नंबर निकालना है तो जितना रैशनल नंबर निकालना हो उसमें आपको एक ऐड कर दीजिए, four plus one five, clear. अब इस फाइव का मल्टीप्लिकेशन थ्री बाई वन में भी ऊपर नीचे कर दीजिए और सिक्स बाई वन में भी ऊपर नीचे कर दीजिए। देखिए थ्री बाई वन में ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किए फाइव का, सिक्स बाई वन में भी मल्टीप्लाई किए, तो ये वैल्यू कितना आ गया, six five the thirty by five. देखिए ये हो जाएगा थर्टी बाई फाइव हुआ ना, ये थ्री फाइव जा फिफ्टीन बाई फाइव, और इसके बीच में अब फिफ्टीन बाई फाइव हुआ, अब आगे sixteen by five, seventeen by five, eighteen by five, nineteen by five, twenty by five, बढ़ते जाइए आपको थर्टी बाई फाइव तक। ये सारा का सारा रेशनल नंबर किसके किसके बीच है, फिफ्टीन बाई फाइव और thirty by five. Fifteen by five का मतलब क्या कि फाइव से कटाएगा तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन तो थ्री, और फाइव सिक्स जा थर्टी सिक्स तो थ्री और सिक्स के बीच का यह रैशनल नंबर है। ठीक है, देखिए ध्यान से। अब देखिए एक और क्वेश्चन कराते हैं, जैसे दूसरा है कि find six rational number between eight and nine. Eight nine का मतलब क्या कि एट के नीचे क्या है वन, नाइन के नीचे भी क्या है वन, तो दोनों, दोनों में डिनोमिनेटर सेम है ना। तो यहाँ सिक्स रैशनल नंबर निकालना है तो क्या करेंगे, सिक्स प्लस वन सेवन, जितना रैशनल नंबर निकालना हो उसमें आपको वन ऐड कर देना है, सिक्स प्लस वन सेवन। अब सेवन का मल्टीप्लिकेशन ऊपर नीचे एट में भी और नीचे वन है तो वन में भी, यहाँ नाइन में भी सेवन का और नीचे वन है तो वन में भी। देखिए एट मतलब एट बाई वन में सेवन से इंटू कर दिए, नाइन मतलब नाइन बाई वन में भी सेवन से मल्टीप्लाई, तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स बाई सेवन और नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री बाई सेवन, और इसके बीच का रेशनल नंबर यही है। अब आप करते जाइए fifty six by seven, fifty seven by seven, fifty eight by seven, fifty nine by seven, fifty sixty by seven, ये सारा रैशनल नंबर किसके किसके बीच है? तो एट और नाइन के बीच। ये क्या है? यह एट है और ये क्या है? ये नाइन है। एट और नाइन के बीच का सारा रैशनल नंबर है। समझ गए होंगे। एक और क्वेश्चन देखिए, देखिए find five rational numbers between seven by two and three by two. ध्यान दीजिए ये नीचे टू टू सेम है, मैंने उसी के जैसा बनेगा, सिर्फ सेवन थ्री रहता तभी निकाल लेते, और seven by two three by two है तब भी निकाल लेंगे हम लोग। तो फाइव रैशनल नंबर निकालना है तो क्या करेंगे, फाइव प्लस वन सिक्स, अब सिक्स का मल्टीप्लिकेशन ऊपर नीचे इसमें दोनों में और यहाँ भी दोनों में, देखिए सेवन बाई टू में भी सिक्स का मल्टीप्लिकेशन और थ्री बाई टू में भी सिक्स का मल्टीप्लिकेशन, तो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू बाई ट्वेल्व हो जाएगा ना यार, ये थ्री सिक्स जा एटीन बाई ट्वेल्व। अब फोर्टी टू बाई ट्वेल्व और एटीन बाई ट्वेल्व के बीच में अब शुरू हो जाए forty two by twelve, forty one by twelve, forty by twelve, thirty nine by twelve, thirty eight by twelve, thirty seven by twelve, thirty six by twelve, माने एटीन तक अब सारा रैशनल नंबर क्या होगा, इस दोनों के बीच का होगा। समझ के तीनों क्वेश्चन एक टाइप का है। अब एक चौथा क्वेश्चन तो थोड़ा अलग होगा, देखिए कि find five rational numbers between two by three and six by three. देखिए two by three six by three में सिक्स बाई फाइव में क्या अलग है, तो देखिए दोनों सेम नहीं है, थ्री है यहाँ फाइव है, पहले सेम रहता था, या तो वन वन रहे या टू टू रहे या थ्री थ्री रहे, यहाँ अलग अलग है, टू बाई थ्री और six by five. Five rational number निकालना है, तब यहाँ क्या करेंगे हम लोग, पहले थ्री और फाइव का एलसीएम लेंगे, LCM of three and five, तो थ्री और फाइव का एलसीएम फिफ्टीन। अब हम लोग को ये ध्यान देना है कि टू बाई थ्री नीचे थ्री है, टू बाई थ्री, तो थ्री में किस चीज़ से मल्टीप्लाई करें कि एलसीएम जो फिफ्टीन आया हुआ है, जब लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, तो थ्री में फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, तो फाइव से नीचे भी और ऊपर भी दोनों में मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये कितना हो जाएगा टेन बाई फिफ्टीन। फिर देखिए दूसरा सिक्स बाई फाइव है, तो यहाँ भी वही आपको ध्यान देना है कि इसमें फाइव में किससे मल्टीप्लाई करें कि फिफ्टीन हो जाए, तो थ्री से, तो थ्री का मल्टीप्लिकेशन ऊपर नीचे दोनों में होगा, तो एटीन बाई फिफ्टीन, इधर टेन बाई फिफ्टीन हो गया एटीन बाई फिफ्टीन, तो टेन बाई फिफ्टीन और एटीन बाई फिफ्टीन के बीच में देखिए सारा real number, rational number, eleven by fifteen, twelve by fifteen, thirteen by fifteen, fourteen, जितना उतना सब लिखते जाइए।
सेवनटीन तक। ठीक, एक और क्वेश्चन देखिए, एक और क्वेश्चन देखिए, find six rational number between three by five and seven by nine. ध्यान दीजिए, नीचे फाइव है और नाइन है, सेम नहीं ना है, तो जस्ट ऊपर के जैसा बनेगा, थ्री बाई फाइव और सेवन बाई नाइन। तो क्या करेंगे, पहले फाइव और नाइन का एलसीएम लेंगे, LCM of five and nine is what forty five. अब आपको ध्यान देना है कि फाइव में किससे मल्टीप्लाई करें कि फोर्टी फाइव हो जाए, तो थ्री बाई फाइव में नाइन से, तो नाइन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, तो क्या हो जाएगा twenty seven by forty five. फिर यहाँ सेवन बाई नाइन में नाइन में किससे मल्टीप्लाई करें कि फोर्टी फाइव हो जाए, फाइव से, तो फाइव का ऊपर नीचे multiplication thirty five by forty five. अब twenty seven by forty five and thirty five by forty five के बीच में रैशनल नंबर हम लोग रख सकते हैं, जैसे twenty eight by forty five, twenty nine by forty five, thirty by forty five, thirty one by forty five, thirty two by forty five, thirty three by forty five. ये क्या होगा, सारा का सारा रैशनल नंबर इस दोनों के बीच होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको video पसंद आया होगा। अब देखिए एक, अब आप होमवर्क देखिए, देखिए ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन से एट तक इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप बना करके मुझे सेंड कीजिए, है ना। ये सारा क्वेश्चन उसी तरीका से बनेगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।